तो चलो बच्चों इस वाले क्वेश्चन को देखते हैं। इसमें क्या है कि hydrogen atom in ground state excited by the monochromatic light, मतलब इलेक्ट्रॉन का हाइड्रोजन एटम का ground state में है और उसको मोनोक्रोमेटिक लाइट से हम एक्साइट कर दिए। कितना रेडिएशन हम डाले, 975 angstrom. The number of spectral lines in the resulting spectrum. अब आप सबको पता है कि अगर स्क्रीन पे हम स्पेक्ट्रम बनाते हैं तो कितनी लाइन जब वो एक्साइट हो चुका है तो जब डी एक्साइट होगा तो कितनी लाइंस स्क्रीन पे दिखेगी वो हमें निकालना है। तो इस क्वेश्चन से आप ये सीखोगे कि स्पेक्ट्रल लाइंस कैसे कैलकुलेट करते हैं, और इसका मैं बहुत ही आसान तरीका बताता हूँ। बेसिकली मैं दो मेथड बताता हूँ और दोनों मेथड से आप जो भी आपको अच्छा लगे वो कर लेना। तो आ, देखते हैं आ, इसका क्या मतलब है, पहले समझने की कोशिश करो। जैसे ये एनर्जी लेवल है, ठीक है, ये this is the energy level, ये डिक्रीज होता चला जाता है। N is equal to one, n is equal to two और n is equal to three, n is equal to four और n is equal to five, इस तरह से एनर्जी लेवल है, ठीक है। तो जब इलेक्ट्रॉन अपना हमारा कहाँ इलेक्ट्रॉन है, ground state में है प्यारे बच्चों, यहाँ से है। अब इलेक्ट्रॉन यहाँ से है, एक्साइट होके जब ऊपर जाएगा, कहीं पे भी ऊपर जाएगा, हमको नहीं पता कहाँ गया, तो कहीं ऊपर जाएगा एक्साइट होके, जब डी एक्साइट होगा तो फोटॉन्स जनरेट करेगा। तो कितने फोटॉन्स जनरेट करेगा, इसी क्वेश्चन को अलग-अलग तरीके से पूछा जा सकता है कि अगर यहाँ से, यहाँ से जो जब इलेक्ट्रॉन डी एक्साइट हुआ तो स्क्रीन पे कितनी लाइनें दिखेंगी, या इसी को कि-, यहाँ से कितने नंबर ऑफ फोटॉन्स निकलेंगे, कितना ट्रांजिशन हुआ होगा, या यूँ कह सकते हो आपकी, अ, कितनी वेवलेंथ निकली होगी, कितनी फ्रीक्वेंसी निकली होगी, सबका मीनिंग एक ही है, ठीक है। तो, अ, अब यहाँ से इसको हम एक बार लिख लेते हैं कि number of, number of photons generated, photons is equal to number of wavelengths, number of wavelength generated, कितनी वेवलेंथ निकली होगी, number of frequency, number of frequency, इस चीज को आप समझ लो, कितने ट्रांजिशन हुए होंगे यहाँ पे, number of transition, number of transition is equal to number of lines, number of lines, इन सब का मीनिंग एक ही है, क्योंकि जब इलेक्ट्रॉन इधर जाएगा तो ऐसे तो जाएगा ही नहीं यार, तो या भी यहाँ पर जो वेवलेंथ है वो monochromatic radiation, uh, electron is excited by, इस इलेक्ट्रॉन को जो हम एनर्जी दिए हैं उस एनर्जी की वेवलेंथ कितनी है यार, उस एनर्जी की वेवलेंथ है 975 एंगस्ट्रॉन। तो सबसे पहले मुझे ये पता करने पड़ेगा बच्चों कि ये इलेक्ट्रॉन एक्साइट होके किस वाले एनर्जी लेवल में या किस वाले ऑर्बिट में गया है। तो ये बात तो हमें पता ही नहीं है कि किस वाले ऑर्बिट में जंप किया है, तभी तो हम निकाल पाएंगे नंबर ऑफ लाइन या ट्रांजिशन कितना होगा या कैसे वापस आएगा या कितने फोटॉन्स निकलेंगे। ये जो फोटॉन्स हैं, नंबर ऑफ फोटॉन्स लिखा हूं बच्चों, ये मैक्सिमम फोटॉन्स हैं, मैक्सिमम फोटॉन्स, ठीक है। जब वो डी एक्साइट होगा तो मैक्सिमम कितने फोटॉन आएंगे। तो इस बात को पहले मैं पता करूंगा कि एक्साइट होके गया कहाँ है जब इसको इतनी एनर्जी का लैम्डा दिया गया। तो, तो इस बात को पता करने के लिए बच्चों हमारे पास दो तरीके हैं, बेसिकली दो मेथड है। पहला ये है कि देखो जब वेवलेंथ, अगर यहाँ से, लैम्डा दिए हो तो बेसिकली इस बात को पता कर सकते हो, आ, <clears throat> हाँ एनर्जी दिए हो ना, तो इस वाले फार्मूले से कैलकुलेट कर सकते हो। देखो स्पेक्ट्रल लाइन पता करने के दो तरीके हैं, बट हमें ये पता करना पड़ेगा कि वो गया कहाँ। तो energy delta E is equal to H C upon lambda, ठीक है, energy delta E is equal to H C upon lambda. इतनी एनर्जी दे दिए तो यहाँ हमारा चला गया। तो जब ये, आ, हमने या, आ, मतलब जब वापस आएगा तो इतनी एनर्जी रेडिएट कर देगा कुल मिला के। तो यहाँ से लैम, एनर्जी डिफरेंस कैलकुलेट कर लेते हैं। तो energy difference is equal to S C का एंगस्ट्रॉन में है, तो एंगस्ट्रॉन में कैसे लिखते हैं, एस सी की वैल्यू बारह नंबर चार सौ बीस याद कर लो, एस सी वर्मा प्रॉब्लम बारह नंबर और चार सौ उसका आंसर चार सौ बीस होता है, ऐसे याद कर लो एंगस्ट्रॉन में। और lambda is equal to nine hundred seventy five. तो जब इसको कैलकुलेट करोगे, देखो कैलकुलेट करो कितना एनर्जी डिफरेंस आ जाता है, लेट अस कैलकुलेट इट। तो इसको कैलकुलेट करोगे तो ट्वेल्व पॉइंट सेवन फाइव आ जाएगा, इसको twelve point seven five electron volt. तो ये जो एनर्जी लेवल, इतनी जो एनर्जी है वो एनर्जी डिफरेंस क्रिएट हो गई। अब तुम्हें ये देखना पड़ेगा कि इतनी एनर्जी डिफरेंस कहाँ मिलेगी। जो वन वाला सेल है इसमें एनर्जी कितनी होती है, minus thirteen point six, two वाले में माइनस थ्री पॉइंट फोर, बोला उन्हें याद कर लेना, वन पॉइंट फाइव इलेक्ट्रॉन वोल्ट और zero point eight five electron volt, ठीक है, और, और भी ये। तो अगर देखोगे तो twelve point seven five electron volt इसमें तो आएगा नहीं, इसमें तो टेन पॉइंट टू आता है तो इसमें भी नहीं आएगा। तो ये जो एनर्जी डिफरेंस है वो फोर वाले में आ जाएगा। मतलब इलेक्ट्रॉन ये जो एनर्जी, ये जो लैम्डा डाले हो इंसिडेंट एनर्जी, वो एनर्जी पाके एनर्जी लेवल फोर में गया होगा, समझ रहे हो ना। एनर्जी ये जो डिफरेंस है delta E, that is the difference of the E four, E four minus E, E one के बीच का डिफरेंस है। तो ई फोर कितना है, माइनस जीरो पॉइंट एट फाइव और ये प्लस कर दो थर्टीन पॉइंट सिक्स जीरो। तो ये, ये जो डिफरेंस है, इतना डिफरेंस ट्वेल्व पॉइंट सेवन फाइव हमें मिल जा रहा है।
तो ये वाली डिफरेंस मिल जा रही है हमें। तो बराबर ये बात हमको समझ में आ गया कि अब फोर में चला गया। तो जब फोर में चला गया तो अब नंबर ऑफ लाइंस पता करने के लिए हमारे पास दो तरीके हैं। पहला तरीका है आपको फार्मूला याद हो, और दूसरा तरीका है आप बेसिक से कर सकते हो, लॉजिक से कर सकते हो, जो भी आपको अच्छा लगे आप कर लेना। तो ये बात तो पता चल गया कि एन इज इक्वल टू फोर में चला गया प्यारे बच्चों। तो यहाँ से नंबर ऑफ एन वन पहले एन वन में था और अब पहले एन वन में था, अब एन टू की वैल्यू फोर हो गई। तो जब वापस आएगा फोर से देखो तो पहला मेथड ये है, फर्स्ट मेथड ये है, फर्स्ट मेथड बेसिक है। तो फर्स्ट मेथड बेसिक से हम ट्रांजिशन से कैलकुलेट कर लेते हैं। तो अब एन, यहाँ पे n is equal to one है, n is equal to two है, n is equal to three है, n is equal to four है प्यारे बच्चों। तो फोर से वन में कैसे आएगा, हमें इस दुनिया में किसी को नहीं पता वो कितने रास्ते से आएगा, बट मैक्सिमम कितना हो सकता है वही नंबर ऑफ फोटॉन या नंबर ऑफ वेवलेंथ या नंबर ऑफ ट्रांजिशन होगा। तो पहला तो रास्ता ये हुआ, ऐसे आ गया। दूसरा डायरेक्ट आना यहाँ है, ग्राउंड में आना भाई, तो पहला तो रास्ता यहाँ से हो गया कि डी एक्साइट होके यहाँ आ गया, आना इसको यही है। दूसरा रास्ता ये हुआ, थ्री में आया, फिर टू में आया, फिर वन में आया, और हर एक ट्रांजिशन में एक फोटोन जनरेट करेगा, एक वेवलेंथ, एक फ्रीक्वेंसी जनरेट करेगा। तो एक दो तीन चार हो गए। अब तीसरा तरीका ये है कि ये यहाँ से इसमें आया और फिर इसमें आया, इसके अलावा कोई पॉसिबिलिटी ही नहीं है। तो one two three four five six one, देखो one two three four five six, तो नंबर ऑफ स्पेक्ट्रल लाइंस या number of, number of photons जो आ जाएगा, नंबर ऑफ फोटॉन्स या नंबर ऑफ लाइंस जो आ जाएगा, नंबर ऑफ लाइंस, उसकी जो वैल्यू आ जाएगी प्यारे बच्चों वो सिक्स हो जाएगी। पहला तरीका हुआ। दूसरा मेथड है, सेकेंड मेथड, आप फार्मूला याद कर लो। सेकेंड मेथड है, अगर N one, N one, N one से कहाँ जंप कर गया है, एन टू से, तो एन वन से अगर एन टू में जंप किया है तो नंबर ऑफ लाइंस जो होती है, नंबर ऑफ लाइंस वो होती है एन, एन माइनस वन और डिवाइडेड बाई टू, ठीक है। तो अभी एन की वैल्यू कितनी थी यहाँ, एन वन की वैल्यू कितनी है, एन वन की वैल्यू पहले किस में था, एन वन की वैल्यू वन थी और एन टू की जो वैल्यू है वो एन हो गई, मतलब एन में ग्राउंड से जब, जब ग्राउंड से एक्साइट होके जाता है तो ये फार्मूला लगाते हैं। अभी मैं आपको बता रहा हूँ एक और फार्मूला। तो यहाँ पहले कहाँ ग्राउंड से गया ना, तो ग्राउंड से गया तो फोर में गया तो फोर माइनस वन और डिवाइडेड बाई टू, तो ये आ जाएगा two, that is two multiplied by three that is six. लेकिन कोई ज़रूरी नहीं है कि अगर एन इज इक्वल टू फोर से, मान लो कभी-कभी ऐसे डिफिकल्ट सवाल आ जाते हैं, ये एडिशनल है, कोई आपको जनरली बताएगा नहीं, बट ये है, इसको नोट कर लो, इम्पोर्टेंट एक बात है कि कभी-कभी इलेक्ट्रॉन हायर ऑर्बिट में एक्साइट होगा और वो पूछ देगा कि हायर ऑर्बिट एक्साइट होके किसी लोअर ऑर्बिट में, ग्राउंड में नहीं आता, किसी लोअर ऑर्बिट में आता, तब कितनी लाइन जनरेट होगी। बात नहीं समझ में आया। जैसे मान लो पहले electron n is equal to N one is equal to five में था, तो अब N one is equal to five से N two is equal to two में आ गया, ग्राउंड में नहीं आया। तो इस केस में नंबर ऑफ लाइंस जो होती है, नंबर ऑफ लाइंस जो होती है वो होती है N one minus N two plus one और N one minus N two और डिवाइडेड बाई टू, ये वाली चीज। तो ये एक फार्मूला है। जब हायर मान लो, अब हायर वैल्यू आ गया यार, हायर वैल्यू मान लो n is equal to ten में था, अब n is equal to ten से पहले एक्साइटेड एनर्जी लेवल टेन में था इलेक्ट्रॉन, टेन से थ्री में जंप कर गया। तो जब वैल्यू लंबा हो जाएगा, लेंदी हो जाएगा, तो उस वक्त कैसे कैलकुलेट करोगे? तो उस वक्त ये वाला फार्मूला कैलकुलेट करोगे। अब इसमें एन वन की एन, एन टू की वैल्यू वन रख दोगे तो ये देखो पहले वाला फार्मूला मिल जाएगा, ठीक है। तो ये, ये कब लगता है? जब हायर एनर्जी लेवल से ग्राउंड में नहीं किसी बीच में आता है, इंटरमीडिएट स्टेट में। ये कब लगेगा? जब हायर एनर्जी लेवल से ग्राउंड में आएगा। और ये तो दोनों के लिए लगेगा, कैलकुलेट कर सकते हो तो कर लो। तो इसका आंसर, इसका आंसर कितना हो गया देख लो, इसका आंसर हम लोगों का प्यारे बच्चों, तो ये आंसर हम लोगों का सिक्स हो गया। तो आई होप कि ये बेहतर तरीके से क्लियर हो गया होगा, आपको मजा आ गया होगा। तो चलो स्टार्ट करते हैं। द रेशियो लॉन्गेस्ट वेवलेंथ। अब इसमें क्या पूछा है कि हमें लॉन्गेस्ट वेवलेंथ।